प्रेंज में और लुब सोडेंगे ऑद बताओ, इदार पॵी दर्थतों नहीं है? नहीं इदारफ कोई दर्थ ? नहीं इदार इते नहीं इदार कोई पेहन हे? इदार नहीं कह्तू, कहुक्त पूंभE ना भी पर्मानेंट इधर रहती है, यह यह ला, ज्यादत रही ही रहती है, जब भी अप्चेट होती है वो उपर गी तरफ ही जाती है, और इसके बाद में यह दोनों लाइने जो है, यह खिची हुई है यह दर्द रहता है, हिजाब रहता है, बहुत ज्यादा, जब आप पुलाओ पूरा पेट अब यह खिच रहेगा, यहां तो कोई खिचार नहीं है, लेकिन यह दोनों साइट में खिच रहे है, करेक्ट है, यह साथियों, पेट की समस्या को कभी भी नजर अंदाज नहीं करना चाहिए, चाहें वो आपकी सिर्फ और सिर्फ नाभी की ही समस्य आज बहुत सोटी सी एज में पेट की समस्या और वो भी इतनी जवर्दस्त के पेट साथ नहीं होता, पेट में दर्द रहता है, ना भी अपसेट रहती है, कुछ भी खाते हैं तो पेट फूल नहीं लग जाता है, नीन नहीं आती रात को, तो यह सारी समस्या जो हैं, जब इनको आप मेजर अंदाज करते हैं, तो यही कई न कई बहुत बड़ी समस्या का रूब ले लेती हैं, जिसकी वज़े से आपका अपना लाइफ स्टाइल जो है, वो बिल्कुल एक्तम डिस्टाब हो जाता है, दोस्तों, अपने साथ एक बहुत छोटी सी एज की सजन, जिन जिसमें नेबल डिस्पेस्मेंट है, नलिल हो रखे हैं, बहुत जबरदस्त, कॉंस्टिपेसन की प्रॉलम है, गैस्रिक प्रॉलम है, ऐसे रिटी बनती है, भूख नहीं लगती, रात को नीद नहीं आती, और इतनी सारी समस्यां एक साल से होने के बाद उनका अपना बजन भी कम हो गया उसकी बज़े से, तो खास करके कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है, कि अगर निवल डिस्पेस्मेंट है, नले की प्रॉलम है, या आईबियस की प्रॉलम है, इसको आप नजर अंदाज ना करें, अगर आप नजर अंदाज करते हैं, तो यह कहीं न कहीं डेरेक्ल बहुत सारे लोग आज हमारे को देखते हैं, सोचल मेडिया प्लेफोंस में भी देखते हैं, हमारे यहां पुरे आलोफर इंडिया से लोग आते हैं, पेट का ट्रेक्मेंट कराने के लिए, और उनकी अपनी पेट की समस्या बहुत जल्दी से 100% ठीक हो जाती है, तो अगर आपको भी ऐसे पेट की समस्या है, नियूरोधरेपी ट्रेक्मेंट ही आपकी अपनी पेट की समस्या वो 100% यानि पूरी तरह से ठीक कर सकता है और करता है, धन्यवार।